हेलो फ्रेंज आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं आप सभी को पेपर कैट बनाना सिखाऊंगी जो की बहुती इजी और सिंपल है जो ये पेपर कैट टीचर, स्कूल के टीचर और घर में पैरेंट्स बच्चों को सिखा सकते हैं आप ये फोन मेरा चैनल लगा के देने से बच्चे इससे देख के भी खुद सिख सकते हैं क्योंकि मैं इसे बहुती सिंपल और इजी वे में सिखाऊंगी इसमें कैची गम इसका कोई भी यूज नहीं है पेपर फोल्डिंग से ये क्राफ्ट मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगी चलिए अभी बिना देर किये हुए जल्दी से ये क्राफ्ट हम लोग सीख लेते हैं कि चलि हम लोग को शुरू करते हैं पेपर क्लिव ना जिसमें हम लोगों को ऐसी औरी गेमी पेपर की जरूरत आप लोग किसी भी से देख सकते हैं कि किसी भी पेपर को स्क्वेर कैसे बनाया जाता है चलिए अभी शुरू करते हैं पहले हम लोग इस चॉपोर पेपर को डाइगनली फोल्ड करेंगे ऐसे और कॉर्णर टू कॉर्णर एकदम बराबर से फोल्ड करेंगे कहीं से भी बरा छोटा नहीं होना चाहिए ऐसे यह हमारा चॉकोर था पेपर इसको हमने ऐसे फोल्ड किया और यहां से अच्छे से दवा दिया ताकि यह खोलने से मुझे यह स्ट्रेट लाइन यहां पे दिखे अभी हम लोग यह उपर वाला जो पार्ट है इसको यहां से टच करके फोल्ड करेंगे ऐसे अभी इसको उपर से यहां से ऐसे फोल्ड करेंगे हो गया अभी क्या करेंगे बीच में एक और ऐसे फोल्ड करेंगे यह जो कॉंड़र है यह एक दब से बराअबर होना थığını तो फॉर्स स्टेप हुआ हमने इसको ऐसे फोल्ड किया फिर उपर वाला यहां से डाक से मिलाया फिर इसको उपर से फोल्ड किया अभी यहां से फोल्ड करके एक यहां से स्ट्रेट लाइन बनाया अभी ये जो पोर्षन है इसको यहाँ अभी जो है ये उपर वाला ऐसे फोल्ड करेंगे ट्रैंगिल और यहाँ से जो बज गया इसको भी यहाँ से मिला के एक और ट्रैंगिल बना लेंगे ठीक है अभी कैट का हम लोग पहले क्या बनाएंगे इयर कैट का कान ये देखो ये जो पेपर था इसको उपर से ऐसे फोल्ड करेंगे अभी सेम इधर देखो ये बन गया कैट का इयर अभी ये हेट का पॉर्शन थोड़ा सा फोल्ड कर देखो ये देखो अभी नीचे बन गया अभी क्या बचा माउथ और नोज अभी हम लोग माउथ और नोज बनाते माउथ के लिए क्या करेंगे ये पेपर ऐसे यहाँ से ट्रैंगिल बनाएंगे और उपर से छोटा सा एक और प्रैंगिल ये अभी कैट का बड़ा बड़ा क्या होता है आइस आइस बनाएंगे बन गयाना केट कमूँ आइस बनाएंगे